भैया सु एक अर्जी है स्पेशल वाली कि इतना दवाई पे भी फोकस मत करो जितना जो है इस टाइम खेत के अंदर आके अपना फोकस करें ज़्यादा। किसान भाई सुबह शाम अपने खेत के चारों तरफ जरूर घूम कर देखें। कारण क्या है कि इस टाइम जो कीट और रोग लग रहे हैं वो इस तरीके के हैं कि आप जैसे ही फसल के डोल पे घूमोगे ना, जैसे डोल वगैरह लगी हुई है तो उस पर तुम्हें पता चल जाएगी। और भाई milibug, pokka boing और top borrer ये जो है इस टाइम की मेन बीमारी लगी हुई है।
इसमें गन्ने की पत्ती सबसे प्राथमिक लक्षण तो ये है, गन्ने की पत्ती हल्की पीली होती है, फिर उसमें हल्की पीली में झिर्री आ जाती है, ये द्वितीय लक्षण है। और तृतीय लक्षण ये है कि पत्ती गल के टूट जाती है और गन्ना भाले नुमा नुकीला हो जाता है, जिसे यहाँ स्थानीय भाषा में डंडे वाला रोग भी।
राम राम भाई, KISAN MEHAKMA यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे आपका स्वागत है। तो भाई जुलाई का दूसरा सप्ताह चला हुआ है और आज की जो वीडियो शूट कर रहे हैं वो कर रहे हैं भाई नरेंद्र त्यागी जी हैं, समाज सेवक हैं एक तरीके से और सामाजिक कार्यों में जो है बढ़ चढ़ के हिस्सा ले में है। दूसरी चीज है बिहूनी गांव के रहने वाले हैं और बिहूनी गांव के अंदर ही वीडियो शूट है। तो आज की जो विषय वस्तु है, आज का जो टॉपिक है भाई वो ये है कि किसान भाई आसू एक अर्जी है स्पेशल वाली कि इतना दवाई पे भी फोकस मत करो जितना जो है इस टाइम खेत के अंदर आके अपना फोकस करें ज़्यादा। किसान भाई सुबह शाम अपने खेत के चारों तरफ जरूर घूम कर देखें। कारण क्या है कि इस टाइम जो कीट और रोग लग रहे हैं वो इस तरीके के हैं कि आप जैसे ही फसल के डोल पे घूमोगे ना, जैसे डोल वगैरह लगी हुई है तो उस पर तुम्हें पता चल जाएगी। और भाई milibug, pokka boing और top borrer ये जो है इस टाइम की मेन बीमारी लगी हुई है। तो सामने जो है किसान है उनसे परिचय करवाएंगे, अपने नेताजी हैं उनसे परिचय करवाएंगे। और भाई सामने कुशलवीर सिंह जी हैं और कुशलवीर सिंह जी का जो है बहुत बहुत आभार व्यक्त करे है KISAN MEHAKMA यूट्यूब परिवार कि वो अपना कीमती समय निकाल के किसानों की समस्या का जो है समाधान करे हैं। तो एक बार सामने इनसे परिचय करवा दिया जावे जी। अच्छा, राम राम जी, अपना जी एक परिचय करवा दो
नमस्ते भाई। मेरा परिचय नरेंद्र त्यागी, बिहूनी गढ़ मुक्तेश्वर हापुड़, उत्तर प्रदेश, सिंभावली शुगर मिल सिंभावली, इसमें हमारा गन्ना सप्लाई होता है, तो हमारा फैक्ट्री का नाम बताना भी बहुत जरूरी है।
जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, अपना परिचय कराओ जी अब।
नमस्कार, मैं Kushalveer, senior cane development manager, Simbhaoli sugars limited, Simbhaoli.
जी। जैसा जी आज का विषय है, हमने बोला है भाई, हमने ज़्यादातर वीडियो बना दी, देखो pokka boing की भी सब चीज़ की बना दी, लेकिन हमारी किसान सु अर्जी है कि सुबह शाम अपने खेत पर ज़रूर घूम के जावे।
बिल्कुल।
तो इसका मकसद क्या है जी? क्या सुबह शाम किसान ने क्यों घूमना चाहिए?
इसका इस इसका मकसद ये है, एक कहावत है, सीइंग is believing, देखकर विश्वास करो। विश्वास करने के लिए देखना बहुत जरूरी है।
जी।
और आज हम नेताजी के खेत पे आए हैं। नेताजी की डिमांड थी कि मेरे खेतों का भ्रमण कर लीजिए, मेरी अच्छी फसल है, लेकिन कुछ प्रकोप इसमें भी रोग का दिखाई दे रहा है।
जी। जी।
आप कैमरे को यहाँ लाइए। ये गन्ने की बीमारी है जिसका नाम है pokka boing। मजबा जबानी तो लोग कुछ भी बता देते हैं, उसमें क्या होता है, गन्ने की पत्ती, ये देखो, ये इसके प्राथमिक लक्षण है। इसमें गन्ने की पत्ती, सबसे प्राथमिक लक्षण तो ये है, गन्ने की पत्ती हल्की पीली होती है, फिर उसमें हल्की पीली में झिर्री आ जाती है, ये द्वितीय लक्षण है। और तृतीय लक्षण ये है कि पत्ती गल के टूट जाती है और गन्ना भाले नुमा नुकीला हो जाता है, जिसे यहाँ स्थानीय भाषा में डंडे वाला रोग भी कह देते हैं कि एक डंडा सा बन गया गन्ने का, पत्ती का जो फोलिएज है वो खत्म हो जाता है।
जी।
तो मुझे यही जानकारी देनी है कि नेताजी बड़े जागरूक किसान हैं, समाज सेवी भी है और दीप से दीप जलाते रहते हैं, अपनी जानकारी किसानों में, अन्य लोगों में ये शेयर करते रहते हैं। मैं ये कहता हूँ कि इस रोग के लिए मैंने काफी वीडियो बनाई है, काफी किसानों को जागरूक किया है, लेकिन आज रूबरू इस रोग को लगने के बाद मैं किसानों को दिखा रहा हूं। अब से पहले मैं रोग को लगे हुए नहीं दिखा, ये रोग ना लगे इसके लिए बचाव बताया था, उपचार बताया था, लेकिन अब ये रोग लगा हुआ है, अभी भी शुरुआती हालात में है, तो अभी भी इसका दवाई से कंट्रोल हो जाएगा। गन्ने की बीमारियों में एक pokka boing रोग ऐसा है जिसे रोग लगने के बाद भी दवाई से ठीक कर सकते हैं, अन्यथा गन्ने की बीमारी कोई भी रोग लगने के बाद में दवाई से, कोई दवाई से ठीक नहीं की जा सकती। pokka boing के लिए 700 से 800 ग्राम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को 180 से 200 लीटर पानी में घोल बना के प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर देना चाहिए। इसके साथ ही साथ मैं एक जानकारी और किसानों को देना चाहता हूं कि आजकल कुछ गन्ने की किस्मों में टॉप रोट बैक्टीरियल ये रोग भी दिखाई देता है, जिसमें गन्ने का, जिसे अगोले का गलन भी कहते हैं, वो रोग भी दिखाई दे रहा है। तो साथ में 700 से 800 ग्राम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड प्लस 40 ग्राम स्ट्रेप्टोसाइक्लिन, इन दोनों दवाइयों को मिलाकर 180 लीटर पानी में घोल बना के प्रति एकड़ की दर से स्प्रे करने से मैं मानता हूं कि pokka boing और टॉप रोट बैक्टीरियल अगोले का गलन, ये दोनों बीमारी समाप्त हो जाएगी, ये दोनों बीमारी ठीक हो जाएगी या नहीं लगेगी। दूसरी एक भयंकर समस्या क्षेत्र में देखने में आ रही है कि गन्ने में एक कीड़ा पनप रहा है। क्योंकि मौसम उमस भरा है, वातावरण में नमी है, एक कीड़ा पनप रहा है जिसका नाम है पिंक mili bug. Milibug नाम का कीड़ा है जो किनारों से लगता है, जो गन्ने की पत्ती और उसके बीच चिपका रहता है और उसके बाद वो एक सफेद लसलसा पदार्थ छोड़ता है जिस पर फफूंदी जमा होके पत्ती पे काला रंग आ जाता है और फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण की क्रिया उस पौधे में बंद हो जाती है।
हाँ जी हाँ जी।
किसान कहता है मेरा खेत नीचे को बैठ रहा है, नीचे की तरफ बैठना शुरू हो जाता है और लगभग लगभग नष्ट हो जाता है। मेरा ये सवाल है कि समय रहते हुए उसका भी नियंत्रण कर लिया जाए। और एक कहावत है, prevention is better than cure, उपचार से बचाव बेहतर है। यदि नहीं लगा है कीड़ा और पड़ोसी के खेत में लगा है तब भी हम अपने खेत में स्प्रे करके उसे बचा सकते हैं। milibug के लिए आप 500 मिलीलीटर प्रोफेनोफोस प्लस साइपरमेथ्रिन, उसमें 250 मिलीलीटर इमिडा क्लोरप्रिड को 180 से 200 लीटर पानी में घोल बना के प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर दे। यदि पूरे खेत में स्प्रे करना संभव नहीं है तो आप इन दवाइयों का स्प्रे ड्रोन से भी कर सकते हैं। ड्रोन हमारे क्षेत्र में सेहरा गांव में उपलब्ध है, नली गांव में उपलब्ध है, अटूटा गांव में उपलब्ध है। ड्रोन से भी किसान भाई स्प्रे करा सकते हैं। पहली वीडियो में हमने ड्रोन जो मालिक है उसका नंबर भी डाला था, तो इसमें ड्रोन के द्वारा स्प्रे कर सकते हैं। और ड्रोन भी उपलब्ध नहीं है, किसी के पास में ड्रोन उपलब्ध नहीं हो पा रहा, तो मेरा ये है कि पेट्रोल वाली जो किराए पे स्प्रे मशीन है उससे आप खेत के चारों तरफ स्प्रे कर दे, मेड़ मेड़ जाके जो 10-20 फीट तक जो स्प्रे कर देगी मशीन, तो उससे भी ये रोग खत्म हो जाएगा। क्योंकि pokka boing क्या है, ये एक एयरबोर्न डिजीज है, हवा के द्वारा फैलता है और किनारे पे मिलेगा, खेत के अंदर ये रोग नहीं मिलेगा, किनारे पे मिलेगा। यही सेम कंडीशन है milibug के साथ में, milibug भी किनारे पे मिलता है। तो इसीलिए किसान का खेत की मेड़ के चारों तरफ घूमना बहुत जरूरी है। रोग का उपचार, रोग को पहले समझना पहचानना जरूरी है, कीड़े को पहचानना जरूरी है और उसके बाद में सही उपचार करना जरूरी है, तभी हम अपनी फसल को बचा सकते हैं, अच्छा उत्पादन ले सकते हैं।
जी।
कि आप इससे इनके बताए हुए से संतुष्ट?
अच्छा, जैसे त्यागी जी इन्होंने जो है हमारे कुशलवीर सिंह जी ने जानकारी दी है कि भाई खेत में दवाई से भी ज़्यादा ज़रूरी है कि खेत का भ्रमण करें चारों तरफ से, पहले बीमारी ने परखें फिर उसके बाद उसका ट्रीटमेंट करें। तो इस चीज़ से आप सहमत हो या नहीं?
भाई मेरे, मैं जो हमारे हमारे वैज्ञानिक महोदय Kushalveer ji, manager Simbhaoli sugar mill Simbhaoli, ये हमारा कीटनाशक दवाइयों के विद्वान हैं, वैज्ञानिक हैं, मैनेजर हैं।
जी।
इनकी जिम्मेदारी है कि सब रासायनिक दवाई, कीटनाशक ये पूरी प्रबंधक उसका मैनेजमेंट करते हैं और सिंभावली शुगर मिल ने इन्हें जिम्मेदारी दे रखी है कृषि विभाग के उसमें दायरे में आता है सब कुछ।
जी जी।
मगर ये इनका तो कहना अपनी जगह सही है, पर हमारे जो किसान भाई हैं उनमें अभी तक जागरूकता पैदा नहीं हुई है। उन्हें सिर्फ दवाई से मतलब है कि खेत में दवाई का भराव होना चाहिए, उससे बीमारी भग जाएगी।
बस।
मगर इसमें कुछ भेद पाए गए हैं, जैसे कि आजकल हमारे किसान भाइयों में इतनी जागरूकता नहीं है। पढ़े हुए तो ज़रूर हैं, जागरूकता मगर नहीं है। जागरूकता के मायने ये हैं कि ये दवाई आमतौर पर प्राइवेट कंडीशन से, प्राइवेट तरीके से ये हमारी प्राइवेट दुकानों पर से खरीद लेते हैं। उनका कोई जिम्मेदारी नहीं है, वो तो आज दुकान बंद कर देंगे, कल को यहाँ से भग जाएंगे, उठा टेंट उनका वो है कि भाई चलाओ डेरा है उनका।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जब तक इसका संशोधन, इसकी तब्दीली नहीं हो पावेगी, दवाई जो है एक ऐसे क्या नाम, ऐसे क्या नाम हमारी फैक्ट्री है, सिंभावली फैक्ट्री है, तो उसको एक बंधी हुई तो है भाई, उसका हमें विश्वास तो है। उसमें कितने हमारे जीएम हैं, उसके ऊपर अधिकारी हैं, हमारे कुशलवीर जी हैं। कल को कोई हमारी दवाई नकली निकल गई तो हम कह तो सकते हैं कि अधिकारियों के बीच में दवाई गई है।
बिल्कुल।
अगर उनकी नकली दवाई किसान वहाँ से उचित पैसों में कोई छूट नहीं मिल रही और वहाँ से दवाई ले आ रहे हैं प्राइवेट दुकानों पे से, उनका कोई असर नहीं हो रहा। तो सबसे बड़ी पकड़ है, सबसे पहला बिंदु है कि दवाई कोई किसान भाई प्राइवेट दुकानों पे से ना खरीदे, सिंभावली शुगर फैक्ट्री की मध्यस्थता से खरीदे। क्यों? ये तो बंधे हुए हैं। कल को हमारे दवाई कीड़ा लग जाएगा, खेतों में बीमारी फैलेगी, तो कल को हम कहने के हकदार तो हैं, तो उसका इनसे खमियाजा तो ले सकें फैक्ट्री से कि भाई हमारा खमियाजा दो, हमारी इतना नुकसान हो गया फसल को, तो उसका खमियाजा होएगा, प्रशासन इन्हें शिकंजा करेगा, अपने आप खींचेगा। मगर इन पर क्या शिकंजा खींचा जाएगा जो प्राइवेट दुकानों पर से नकली दवाई किसान ले रहा है और उसे कह रहा जी हमने दवाई दे दी मगर उसका कोई भी निस्तारण नहीं हुआ।
जी जी बिल्कुल।
तो लिहाजा ये है कि सिंभावली शुगर मिल की के तरीके से उनके मध्यस्थ से किसान भाई दवाई खरीदें ताकि उनका पूरा निस्तारण हो सके और हम हमारी बीमारी का प्रकोप खत्म हो जाए।
अच्छा भैया, अपना परिचय करवाओ जी एक।
मोनू त्यागी, गांव बिहोनी।
अच्छा, जैसा कुशलवीर सिंह जी ने जानकारी दी और अपने त्यागी जी ने भी जानकारी दी है, तो इनकी जानकारी से संतुष्ट हो?
जी। हाँ जी हाँ जी संतुष्ट हैं।
अगर किसान इनकी बात का जो है परिपालन करे, एक तरीके से पालन करे बात का, तो कामयाबी मिल जाएगी या नहीं? भाई हम समय समय के साथ जो है वीडियो अपलोड कर रहे हैं, हर रोग के बारे में जानकारी दे रहे हैं, साथ में उसकी दवाई भी बता रहे हैं, तो लगे है कि कामयाब हो जाएगा?
जी जी जी। हाँ जी हाँ जी मैंने बिल्कुल बिल्कुल। मैनेजर साहब की अगर बात किसान समझे तो इतनी समस्या ही ना आवे खेतों में।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जी,
ये समय समय पर जानकारी देते रहे हैं।
समय समय पे क्या जी, हम तो हर समय पे जो है जानकारी दिलवा रहे हैं इनसे, और हमारे किसान भाई जो है इनसे संतुष्ट भी हैं इस चीज़ से।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। बहुत ही हाँ जी बहुत जागरूक कर रहे हैं किसानों को।
अच्छा जी कुशलवीर सिंह जी, पिछली वीडियो के अंदर कुछ क्वेरीज ही, कुछ सवाल है किसान भैया के, कि वे बोल रहे हैं कि उनके कुछ कमेंट है, उनके बारे में थोड़ा जवाब सा दिया जावे।
जी।
जैसे पंकज सिंह है, ये बोल रहे हैं क्या milibug कीट पर बी फ्रेथिन 10 परसेंट ई काम करेगी या नहीं?
जी। हाँ बीफ बाईफेंथ्रिन लिखा होगा इनो बाईफेंथ्रिन होता है जिसे टाल स्टार नाम से मिलती है एफएमसी की या और कंपनी भी बनाती है।
जी।
ये बाईफेंथ्रिन 300 मिलीलीटर प्रति एकड़ की दर से इसमें 250 मिलीलीटर इमिडा और मिला लेनी चाहिए, क्योंकि बाईफेंथ्रिन जो है वो कॉन्टैक्ट पॉइजन है, इसमें एक सिस्टम एक दवाई मिला लेनी चाहिए, क्योंकि मौसम खराब है तो उसमें यदि जल्दी बारिश हो जाती है स्प्रे के दो तीन घंटे में तो भी दवाई अपना पूरा काम कर देती है।
अच्छा जी, यशवीर यादव है, वो बोल रहे हैं गन्ने में top borrer की तितली आ रही है, क्या करें जी उसका?
तितली आ रही है तो यदि एक स्प्रे कर दिया जाए तो बहुत अच्छा है, और यदि उन्होंने कोराजन, फटेरा, वर्टागो या कार्बोफ्यूरान लगा रखा है तो तितली से घबराना नहीं चाहिए, कोई ज्यादा नुकसान नहीं हो पाएगा।
चौधरी कपिल कुमार है जी, बोल रहे हैं top borrer की साइकिल के बारे में बताएँ तथा कोई ऐसी दवाई जो तितली, अंडे और सूंडी को मार सके।
हाँ, तितली अंडर और सुंडी को मार सके। देखो top borrer की साइकिल में इसकी <clears throat> पाँच पीढ़ियाँ होती है, पाँच से छह पीढ़ियाँ आती है, और हर पीढ़ी में अंडा, लार्वा, प्यूपा और एडल्ट, ये चार अवस्थाओं से गुजरती है। कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस इसमें होता है। और ऐसी दवाई जो मैं, जो ये पूछ रहे हैं मैं बता रहा हूँ, कोई रिकमेंडेशन तो नहीं है, लेकिन कुछ एक्सपेरिमेंट के आधार पे मैं बता रहा हूँ। प्रोफेनोफोस 500 मिलीलीटर और कार्टप 50 परसेंट दो सौ ग्राम को 180 से 200 लीटर पानी में घोल बना के स्प्रे कर दिया जाए तो अंडा भी मर जाएगा, आपकी तितली भी मर जाएगी, और सूंडी थोड़े बहुत बाहर रेंगरी होगी तो मर जाएगी, अंदर गई हुई नहीं मरेगी। इससे
जी। अजय चौधरी हैं जी, वो बोल रहे हैं कीटनाशक तथा फंगीसाइड के साथ कैल्शियम नाइट्रेट को मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं या नहीं?
कर सकते हैं, कैल्शियम नाइट्रेट मिला जा सकता है कीटनाशक के साथ में भी, लेकिन उसकी मात्रा देखो, कीट कैल्शियम नाइट्रेट यदि हम बिखेरने में इस्तेमाल करते हैं तो 15 से 20 किलो प्रति एकड़ डालना चाहिए, लेकिन स्प्रे में करते हैं तो 2 किलो प्रति एकड़ का ही स्प्रे करना चाहिए।
जी। ये क्रिकेट यूपी के नाम से है जी, ये बोल रहे हैं फटेरे के साथ नीला थोथा प्रयोग कर सकते हैं।
कर सकते हैं, लेकिन क्यों करें? नीला थोथा जब कॉपर ऑक्सीक्लोराइड दवाई कंपनी या बाजार में उपलब्ध है तो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का कर सकते हैं, लेकिन <clears throat> फटेरा के साथ नीला थोथा करना चाहे कर सकते हैं, दोनों को अलग अलग मिला के करना चाहिए, क्योंकि कोई केमिकल रिएक्शन हो जाए तो उसके लिए मैं जिम्मेदार नहीं हूँ।
जी जी। रोहित वर्मा, क्या सीओसी के साथ स्टिकर यूज कर सके हैं जी?
हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, स्टिकर कर सकते हैं, स्टिकर ना हो तो थोड़ा सर्फ या शैम्पू मिला सकते हैं ताकि दवाई पत्ती पर अच्छी तरह चिपक जाए।
ये है जी एक जो चौधरी दोस्त के नाम से है जी कमेंट, प्रोफेनोफोस और इमीडा क्लोप्रिड क्लोप्रिड जो है कितनी डोज 20 लीटर की टंकी में प्रयोग करनी चाहिए?
हम्म। हम्म प्रोफेनोफोस 20 लीटर की टंकी में आप 50 एमएल डाल सकते हैं और इमिडाक्लोप्रिड 25 एमएल डाल सकते हैं 20 लीटर की टंकी।
जी जी। गौरव सिंह है जी, ये बोल रहे हैं थ्रिप्स के लिए कोई ऐसी दवाई जो यूरिया में लग लग के प्रयोग करी जा सके।
देखो थ्रिप्स के बारे में बहुत लोगों में भ्रांति पैदा कर रखी है, पता नहीं कौन बता रहा है, थ्रिप्स को गन्ने का कोई मेजर इंसेक्ट नहीं कहा जाता। ये कभी-कभी इनिशियल स्टेज में आ जाता है। आज थ्रिप्स का कोई रोल नहीं है और थ्रिप्स के लिए केवल स्प्रे कामयाब है, यूरिया में मिला के कोई दवाई कामयाब नहीं है।
ये है जी बॉबी चौहान है बुलंदशहर से, स्पेशल में डिमांड करी है जी इन्होंने अपने कमेंट की। क्या कोराजिन स्प्रे, स्प्रे में प्रयोग कर सकते हैं?
गन्ने को छोड़ के और फसलों में स्प्रे में प्रयोग हो सकती है, गन्ने में ड्रेंचिंग में ही प्रयोग हो सकती है।
सरविंदर गंगवार हैं जी, ये बोल रहे हैं कोराजिन कितने दिन में काम करना शुरू कर देती है?
ये कोराजन फसल की हाइट के ऊपर डिपेंड करती है। जैसी ये फसल है, एक हफ्ते का टाइम कम से कम चाहिए ऐसी फसल में।
जी जी बिल्कुल। विपिन कुमार हैं, रेड रोड के लिए क्या करें जी?
रेड रोट के लिए रेड रोट लगने के बाद कोई दवाई नहीं है इसकी, लेकिन नहीं लगाया, हमें संदेह है कि रेड रोट लगने की संभावनाएं है, तो एमिस्टार टॉप, सिजेंटा कंपनी का एमिस्टार टॉप 200 से 250 मिलीलीटर दवाई प्रति एकड़ की दर से 200 लीटर पानी में घोल बना के 20-25 दिन के अंतराल पे दो स्प्रे कर देने चाहिए।
सोनू कुमार हैं जी, वो कमेंट करके बोल रहे हैं कार्टा पिछहत्तर परसेंट का स्प्रे top borrer कंट्रोल कर सकता है या नहीं?
केवल इसके अंडों को कर सकता है या बाहर सूंडी या तितली को कर सकता है। यदि top borrer की सूंडी या लार भी अंदर एंटर कर चुकी है तब नहीं करेगा।
जी। अमित कुमार है, गन्ने की मोटाई बढ़ाने के लिए कैल्शियम नाइट्रेट का प्रयोग कर सकते हैं या नहीं?
<clears throat> कर सकते हैं, लेकिन साथ में पोटास भी मिला लेना चाहिए।
जी जी बिल्कुल। नीरज कुमार बोल रहे हैं जी, पेड़ी गन्ना जीरो एक सौ अठारह में mili bug आ गया, स्प्रे की है पर कीट निचली पत्ती पर है, क्या करें?
एक तो पत्ती उतारना चाहिए, स्प्रे से पहले नीचे की जो पत्ती है उसे उतार दे। दूसरे, आप प्रोफेनोफोस और इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे करें और 15-20 दिन बाद दोबारा स्प्रे भी कर देना चाहिए, तो काफी हद तक आपको राहत मिलेगी।
अच्छा जी, एक हमारी तरफ से ही सवाल है कि जैसे आ, किसान है उन्हें जो है स्टिकर का इस समय में प्रयोग करना चाहिए या नहीं?
कर देना चाहिए। स्टिकर का प्रयोग करने से क्या होता है कि दवाई की नेचर पारा युक्त होती है, उसकी बूंद बूंद पत्ती पे जमती है, तो उस बूंद को तोड़ने और फैलाने के लिए हम स्टिकर का प्रयोग करते हैं ताकि वो पूरी पत्ती पे समान रूप से फैल जाए।
आदित्य दहिया है जी, कह रहे हैं यूरिया के साथ zinc plus magnesium plus ferrous sulphate लगा सकते हैं या नहीं?
बिल्कुल लगा सकते हैं।
तो आज के जी यही कमेंट है हमारे किसान भाइयों के, पूरी जानकारी दी गई है भाई वीडियो के अंदर। जो हमारे ये हैं त्यागी जी हैं, नेताजी हैं, इनसे बातचीत कराई गई, हमारे और भी किसान हैं उनसे बातचीत कराई गई। तो समय समय पे हम भाई वीडियो बना के किसान ने जागरूक कर रहे हैं और किसान ऐसी बात नहीं है किसान हमारी वीडियो ना पसंद भी कर रहे हैं। तो सभी किसान भाइयों के जो कमेंट हैं वे आमंत्रित हैं, उन्हें किसी तरीके की कोई कमी लगे वीडियो के अंदर तो भाई बेझिझक वो हमें बता सके हैं। तो भैया वीडियो पूरी तरीके से शूट करी गई है, समय समय पर हर तरीके की जानकारी दी जावे है किसानों की यहाँ, उनके कमेंट आमंत्रित हैं और हमारे जो और किसान भाई हैं उन्हें भी जो है जानकारी मिलती रहनी चाहिए, इसलिए वीडियो ना शेयर ज़रूर करें। देखो भाई ये जी pokka boing के लक्षण है, देखो पूरा मतलब हिसाब बिगाड़ रखा गन्ने का। यहाँ जो अपना तीनों स्टेज इसके अंदर हैं, इस गन्ने के अंदर दिखाई गई हैं। तो भैया वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें भाई, चैनल ने सब्सक्राइब जरूर करें। राम राम भाई।